हेलो फ्रेंड, मैं हूं Tabish खान, आप देख रहे हैं हमारा channel skill India with Tabish. आज मैं आपके लिए लेके आया हूं बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक, जिसमें मैं आज आपको बताऊंगा कैसे आप इस बिजनेस को करके ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं, वो भी कम से कम इन्वेस्टमेंट में। फ्रेंड, इस बिजनेस का नाम है plastic item business. फ्रेंड, अपना वीडियो में स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि आने वाले नेक्स्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सकें और उन वीडियो को आप देख सकें, ज़्यादा से ज़्यादा आपके पास उन वीडियो की जानकारी पहुंच सके। फ्रेंड, इस वीडियो में आपको सारे पॉइंट क्लियर करूंगा plastic item business के बारे में। चलिए फ्रेंड, आप अपना वीडियो में स्टार्ट करते हैं।
Plastic item business, plastic product shop कैसे शुरू करें, फ्रेंड इसके बारे में आज हम आपको डिटेल से बताएंगे। Plastic furniture, plastic kitchen item, plastic toys, घर और ऑफिस में यूज़ होने वाले प्लास्टिक के सामान, सभी तरीके के सामान आप अपनी शॉप के ऊपर रख सकते हैं। फ्रेंड, इसमें हम सबसे पहले बात करते हैं इन्वेस्टमेंट। जो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट लागत आती है वो आप जो अपनी शॉप को स्टार्ट कर सकते हैं वो कम से कम दस हज़ार रुपये से एक लाख रुपए में अपनी शॉप को स्टार्ट कर सकते हैं। उसके बाद में हम बात करेंगे इसमें जो होता है मार्जिन। इसमें फ्रेंड 10 से 25 परसेंट तक प्लास्टिक आइटम में मार्जिन होता है। अगर आप महीने की इनकम की बात करें तो 10 से तीस हज़ार रुपये महीना आप आसानी से कमा सकते हैं। उसके बाद में हम बात करते हैं लोकेशन। फ्रेंड, आपको लोकेशन में एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपकी शॉप वहाँ पर होनी चाहिए जहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा भीड़ रहती हो या फिर ज़्यादा से ज़्यादा पॉपुलेशन हो, जैसे कि कॉलोनी है, लोकल एरिया है, मार्केट एरिया है, मेन मार्केट एरिया है या मार्केट से लगा हुआ एरिया है या हाईवेज़ हैं। उस टाइप की लोकेशन होनी चाहिए जहां पर आपकी शॉप पर कस्टमर आएँ। तो इसके लिए आपको अपना बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है अपनी शॉप ओपन करने से पहले कि आपकी शॉप की लोकेशन क्या है। उसके बाद में हम बात करते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट की। जैसे आप देख सकते हैं डिजिटल बोर्ड। डिजिटल बोर्ड क्या होता है? डिजिटल बोर्ड में मार्केटिंग से रिलेटेड ऐड दिखा जा सकते हैं। आप जो है ना डिजिटल बोर्ड में ये भी कर सकते हैं कि अपनी दुकान का नाम दे सकते हैं। तो इस तरीके से अगर आप दुकान के बाहर जो है अपनी शॉप के बाहर इस टाइप का डिजिटल बोर्ड लगा देते हैं तो आपकी जो मार्केटिंग है वो आसानी से हो जाती है। इसके बाद में हम बात करते हैं फाइव नंबर हमारा जीएसटी। अगर आप जीएसटी ले लें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा और जीएसटी लेना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। उसके बाद में हम बात करते हैं हमारा सिक्स नंबर कि आप जो भी प्रोडक्ट है प्लास्टिक आइटम को वो कहाँ से ले सकते हैं। तो फ्रेंड, इसके लिए आप दिल्ली, कोलकाता, मुंबई, कानपुर, इन जगहों में बहुत बड़े-बड़े मार्केट हैं प्लास्टिक आइटम्स के, तो वहाँ से आप इस टाइप के प्रोडक्ट को ख़रीद सकते हो होलसेल में और अपनी शॉप पर आप बेच सकते हो, जिसमें आपको बहुत ज़्यादा मार्जिन अर्न कर सकते हो आप।
फ्रेंड, इसके बाद में हम बात करते हैं हमारा टीम साइज़। जैसे कि आप देख सकते हैं सेवन नंबर फ्रेंड। तो टीम साइज़ क्या होता है? टीम साइज़ में आपको हम बताना चाह रहे हैं, जो भी आपकी दुकान पर सेल्समैन है, आप हैं, सब मिला के कम से कम दो लोग आपकी शॉप पर होने चाहिए। अगर आपकी शॉप पर दो लोग होते हैं तो आप आराम से अपनी शॉप पर सेल्स का काम और डिस्प्ले करना, प्रोडक्ट को रखना और संभाल कर उसकी साफ़ सफाई, डस्टिंग है, प्रोडक्ट को सेल करने के लिए तैयार करना, सेल करना, कैश और ये सारी चीज़ें आप जो है ना बड़ी आसानी से कर सकते हैं। तो फ्रेंड, कम से कम आपकी शॉप के ऊपर टीम साइज़ दो का होना चाहिए, दो सेल्समैन होना चाहिए। एक सेल्समैन सेल्स कर सकता है और दूसरा सेल्समैन सेल्स के साथ में कैश भी देख सकता है। तो जिसकी दुकान है वो चाहे तो वो वैसे अपना जो है ना अपने तरीके से एडजस्ट कर सकता है। तो फ्रेंड, इसमें आपका टीम साइज़ दो का होना चाहिए। उसके बाद में हम बात करते हैं हमारे एट नंबर की शॉप टाइम। फ्रेंड, जो शॉप का टाइम है वो एक रेगुलर टाइम होना चाहिए। जैसे सुबह ओपन होने का जो टाइम है वो डेली सुबह एक ही टाइम ओपन होना चाहिए। उसके बाद क्लोजिंग का जो टाइम है नाइट का, उस टाइम पे ही आपकी शॉप जो है ना क्लोज होनी चाहिए, उससे पहले क्लोज नहीं होनी चाहिए। जैसे कि आपका वीकली अगर ऑफ रखते हो, संडे की ऑफ रहता है, और अदर अगर आप ऑफ रखते हो तो वो भी एक आपका फिक्स हो। फ्रेंड, हम बात करते हैं nine number shop interior. Shop interior में आपको एक चीज़ का बहुत अच्छे से ध्यान रखना है, जो भी आप अपना डिस्प्ले कर रहे हैं प्रोडक्ट, उसके लिए जो आप रैक बनवा रहे हैं वो अच्छे से बनवाइए। प्लास्टिक में यूज़ कीजिए, वुडन में यूज़ कीजिए, उसमें लाइटिंग का शो करिए जिससे कि आपके प्रोडक्ट पर लाइट पड़े और आपका प्रोडक्ट की डिस्प्ले बहुत अच्छी लगे। इसके बाद में हम बात करते हैं हमारे दस नंबर पॉइंट की, शॉप रेंट। जो भी आपके शॉप का रेंट है वो तीन परसेंट से, जैसे कि मैं आपको पहले बताता हूँ, तीन परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर तीन परसेंट ज़्यादा होता है तो उसमें आपका मार्जिन कम हो सकता है। तो फ्रेंड, अपना जो टोटल मार्जिन आपका जो भी प्रॉफिट हो रहा है उसका तीन परसेंट के हिसाब से आपको शॉप का रेंट रखना है। तो फ्रेंड, ये अगर आपकी शॉप अपनी है, खुद की है, तो, तो कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ही अच्छा रहेगा आपके लिए। अगर आप रेंट पे शॉप रख रहे हैं तो आप ये भी देखें कि कम से कम रेंट उसका होना चाहिए।